हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माई चैनल और कैसे हूँ आप सब और यहाँ पर मैं आज लुक क्रियेट करने वाली हूँ गड़ेश चतुर्थी मेकप लुक मैं क्रियेट करने वाली हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले कर लेंगे स्किन केर तो मेरी यह जिवामे की मॉस्चुराइजर है जो मैंने रिव्यू में बताया हुआ है और काफी वीडियो में भी यह बहुत ही अच्छा है और फेबरिट भी ह है मेरा आपने देखा ना मैंने सारा खतम कर दिया है मैं दूसरा लेने वाली हूँ उसके बाद जो है मैंने गुड़ वाइप्स का रोज हिप का ब्राइटनिंग सीरम लगा लिया है और उसके बाद हम लगा लेंगे लिब बाम तो यहां पर एक मिश्टेक मुझसे हो गई है बोलने में पहले लगाना है सीरम उसके बाद लगाना है मौस्चुराइजर और यहां मैंने टोनर को एबॉड कर दिया है क्योंकि इस टाइम टोनर मेरे पास कोई नहीं है गुलाबरी का है तो वो मेरे पास है लेकि अच्छे से लगा लेंगे इसकिन में और उसके बाद जो है वेस जो है हो जाएगा फ्लॉलिस और अब इस पे हम करेंगे ना तो हम कंसीलर लगाएंगे ना हम फांडेशन लगाएंगे और हम केबल जो है फेर और लबली बीवी क्रेम से ही मेकप पूरा करेंगे यह इस पर थोड़ी सी पैची लग रही है लेकिन अपने आप जो है धीरे धीरे यह सेट हो जाएगी उसके बाद आप इसको कॉमपैक्ट से सेट कर लीजिएगा तो यहां पर मैंने कोई भी कंसीलर कोई भी फांडेशन यूज नहीं किया है आप वीडियो में एंड तक बने रही है और थोड़ा सा जो डार्क सरकल दिख रहा है तो उसके लिए हम थोड़ी सी फेर और लबली बीवी क्रीम थोड़ी सी और ले ले लेंगे और उसको जो है लगा लेंगे क्योंकि आई मेकप करेंगे तो थोड़ा सा इस तरीके से और बस अच्छे से इसको कर देंगे हलके हाथों से ब्लेंड और उसके बाद जो है हम गुड़ वाइप्स का कॉम्पैक्ट है मेरे पास तो उसको हम लगा लेंगे और उसको लगाने के बाद ये देखिए आया है ना काफी अंतर आया है आप देख पा रहे होंगे उसके बाद ये गुडवाइप्स का कॉम्पेक्ट है तो ये मैं लगा रही हूँ और ये मिरर जो है की चैन वाला मिरर है तो ये मैंने दिली से मॉल से लिया था जब अभी मैं बेटी के पास गई थी कुछ दिनों पहले तब मैंने लिया था तो ये बहुत ही अच्छा है इसमें एक जो मिरर है पास का है एक दूर का है कभी मैं आपको दिखाऊंगी रिव्यू में और मैंने मॉल से किया के लिया है बो भी मैं बद दिखाऊंगी आपको तो यहाँ पर मैंने कॉम्पेक्ट से जो बेस था उसको सेट कर लिया है अगर आप थोड़ा और जो है ब्राइटन अब चायते हैं चैरे को तो थोड़ा सा फियर और लबली बीवी क्रीम आप और लग खोड़ा करेंगे तो यहाँ पर मैं करूंगी लिक्विड रायर एस तरीके से कुछ नहीं है ज्यादा कynthesis में में इस तरीके चैरे से कुछ नहीं है ज्यादा और इस तरीके से आप बलेंड करह और इसके बाद पावडर से सेटिंकं नयरे DAVID और यह जो forehead की है वो आप उपर के side करिएगा और जो chin की है वो नीचे के side होगी अब हम पहले finger से कर रहे थे अब हमने ले लिया है brush और brush उठा लिया है और उसी से हम blend कर लेंगे और यह जो contour है इसको भी हम blend कर लेंगे then उसके नीचे कर लेंगे powder setting अगर आप loose powder करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं उसको उपर की side करेंगे contour जो है उसको हम उपर की side करेंगे उसके बाद हम brush से भी कर देंगे और हाँ से अच्छे से हो रहा था तो मैंने उसके बाद यह देखिए brush से भी हम कर देंगे और काफी flawless make-up लगने वाला है आप जो है वीडियो में अंते तक बने रहे है और यहाँ पर मैंने आउट फीट बियर किया है red और red ही मैंने wangles भी डाली हुई है और यह वही मेरा पुराना Hilary Roda का eyebrow palette है इससे हम कर लेंगे eyebrow पर set इस तरीके से काफी अच्छा है यह और इसमें comb भी एक side आता है एक side brush और एक side comb आता है तो उसी से आप अपनी eyebrow को fill कर सकते हैं तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर eyebrow हो गई है fill हमारी उसके बाद मैंने ले लिया है eye shadow palette इसमें से कोई सा भी red color हम पिक कर लेंगे और fluffy brush से हम eye corner पे उसको apply करेंगे तो यहाँ पर क्या है मैं काफी time से आपने देखा होगा मैं finger से ही लगा रहे हूं और वही मुझे comfortable लग रहा है आप देख पा रहे होंगे मैं finger पे बापस से finger पे आ गई हूँ क्योंकि मैं brush से नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि brush से मेरा चरो साइड मैसी हो रहा था तो मैंने finger से ही लगाना better समझा तो इसके बाद क्या है दूसरी eye में भी हम लगा लेंगे और finger से क्या है आपका ज़्यादा मैसी नहीं होता है eye shadow आप जहाँ पर लगाना चारहे होंगे वहीं पर आपका लगेगा और finger से ही आप हलका सा blend कर लेजेगा यह देखिए तो यहाँ पर क्या है मैंने थोड़ा सा उसमें golden color भी पिक किया है eye shadow palette से और थोड़ा सा मैंने लगा लिया है क्योंकि ना यह थोड़ी सी red smokey eyes हलका सा look दे रही है अगर आप समझ पा रहे होंगे दिख रही हूँ आपको तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर मैंने eye shadow लगा लिया है देन उसके बाद हम लगाएंगे और यहाँ पर मैंने क्या किया है मैंने सोचा थोड़ा सा ब्रस से blend कर लेती हूँ ताकि जो मैसी मैसी है वो अच्छा मनलब थोड़ा अच्छा दिखने लगे तो मैंने यहाँ पर fluffy brush है मेरा तो मैं इससे जो है अपने आई सैडों को ब्लेंड कर लूए उसके बाद क्या करेंगे जो भी फॉल आउट हुआ है उससे हम कॉम्पैक्ट से सेट कर लेंगे बहुत जादा मेरा फॉल आउट नहीं हुआ था मैंने जो है फिंगर से ही अपलाई किया था और थोड़ा ह हाथों से करिएगा उसके बाद मैंने यहां ले लिया है मामा आर्थ का काजल जो मैंने हाली पर चेस किया हुआ है तो वो मैंने लगा लिया है और आई लाइनर में थोड़ा मोटा ही लगाने वाली हूँ क्योंकि थोड़ा न अच्छा लगेगा यहां पर मैं लखमे का इसके जाई लाइनर लगा रही हूँ यहां पर मैं बैटे बैटे गई हूँ ठक तो मैंने थोड़ी से और यहां पर देखिए देखिएगा फ्रैंड्स क्या है कि वीडियो में बहुती मेहिनत लगती है प्लीज आप जो है लाइक सेयरं ससक्राइब जरूर कर दीजिया करे और वीडियो बनाने में बहुती मेहिनत लगती है आप खुदी देख पा रहे होंगे उसके बाद उसको रिमूब करो काफी कुछ हो जाता है और एक हाउस बाइफ होने के साथ ये सब मैनेज करना बहुती बड़ी बात है और यहाँ पर हैस्पेन भी बैठे हुए थे तो वो कुछ बोल रहे थे तो मैं सायद हस रही हूँ किसी बात पर उनकी तो यहाँ पर मैंने ये देखी लख में इसकेज आई लाइनर है मैंने थोड़ा मोटा ही लगाया है और उसके बाद अम मैं आ गई हूँ ब्लू एविन का लेंग लॉंग लेंथ मस्कारा है यह मेरा यह भी काफी पुराना है अम मैं न्यू जल्दी पर चेस करने वाली हूँ तो यह मैंने जो है और यहाँ पर मैं लगा लूँगी रेड लिपिष्टिक ब्लड रेड लिपिष्टिक है मेरी तो मैं यह लगा लूँगी यह लुकिट की मैट मेट लिपिष्टिक है मतलब लिकुड भी है और मैट भी हो जाती है लगाने के बाद दूसरा क्या है दूसरा ये जो मैंने लुक क्रियेट किया है ये मेरा इंडियन इंडियन फेस्टिविल गडेश चतूरती का मेक अप है और दूसरा मैं जल्दी आपको देखने को मिलेगा महाराश्टियन मेक अप लोग जो होता है नत वगेरा उसमें दूसरी पैनते हैं न तो वो मैं जल्दी अपने वीडियो में चैनल पे अपने डालूँगी तो आप लोग जरूर से चेक आउट करते रहेगा तो यहां पर क्या है दैन मैंने क्या किया पहले में हाइलाइटर लगाने लगी और हुता क्या है जल्दी जल्दी से क्योंकि एक हाउस बाइफ को मेक अप का मेरा चैनल है तो मैं मेक अप ब्लॉक मेरा चैनल होता क्या है कि उसके बाद जो है और भी काम रहते हैं तो मैं जल्दी जल्दी से बस सूट कर रही हूँ तो यहां पर क्या है मैं पहले हाइलाइटर लगाने लगी थी और उसके बाद मैंने हाइलाइटर को रख दिया है पहले ब्लस लगाया है लगाया है ब्लू है बिन का दन उसके बाद मैंने हाइलाइटर लगाया है इसलिए तो कह रहे हैं फ्रेंड्स आप लोग जो है जरूर से लाइक से रहे हैं सस्क्राइब कर देजिया करिए क्योंकि होता क्या है कि बड़ी ही मेनत लगती है इसमें और देखिए यह मैंने चोकर जो है फिलाल मीसो से मंगाया हुआ है काफी अच्छा मांग टी का भी इसमें आया है तो काफी अच्छा लग रहा है यह और यहां पर गड़ेश चतुर्ती मेकप लुक है तो मैंने गड़ेश जी को भी ले लिया है हाथ में और बस यहां पर पिक में खेंच लूँगी और यह देखिए वीडियो आपको कैसी लगी है फ्रेंड्स लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा ओकी बाइबाए